हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम साइंस वन का चैप्टर फोर करने वाले हैं, जिसका नाम है इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। इसके हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे दसवीं क्लास के, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं चैप्टर फोर में हमें क्या क्वेश्चंस दिए गए हैं। यहाँ पे देखो आपकी एक्सरसाइज यहाँ से स्टार्ट हो रही है। इसमें देखो आपको पहला क्वेश्चन क्या है, पहले आपको tell the odd one out, give proper explanation. एक है देखो fuse wire, bad conductor, rubber gloves, generator. तो आपका इसमें देखो कौन सा रहेगा, आपको इसमें पहला वाला रहेगा, क्या रहेगा, जनरेटर। आपको इसमें रीजन क्या लिखना है, all others are concerned with safety measures. उसके बाद सेकंड आपको देखो क्या है, volt meter, ammeter, galvanometer, thermometer. तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, इसमें आप, आपका आ जाएगा थर्मोमीटर। इसका रीजन क्या है, rest measure electrical quantity while thermometer measure heat. आपको देखो सी में क्या है, loud speaker, microphone, electric motor, magnet. तो इसमें आपका क्या, क्या आ जाएगा, मैग्नेट। रीजन क्या लिखना है आपको, rest are devices that convert electric energy to other form of energy, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अभी देखो सेकंड पे आते हैं हम। सेकंड में हमें क्या दिया गया है, देखो क्या है, explain the construction and working of the following, draw neat diagram and label it. तो इसमें एक क्या है देखो, इलेक्ट्रिक मोटर। तो इसका देखो जो आपको कंस्ट्रक्शन, वर्किंग वो सब लिखना है वो इस तरीके से आपको रहेगा। पहले आप डायग्राम बनाओगे, उसके बाद कंस्ट्रक्शन और वर्किंग लिखना है, ओके, ठीक है। अभी देखो सेकंड में आपको क्या है, सेकंड में आपको दिया गया है इलेक्ट्रिक जनरेटर एसी। तो इसमें देखो जो आपको लिखना रहेगा कंस्ट्रक्शन और वर्किंग और डायग्राम के साथ, वो इस तरीके से रहेगा आपका। अभी देखो इसके आगे आपको क्या क्वेश्चन है, इसके आगे अगर आप देखोगे यहाँ पे थर्ड में आपको है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन मीन्स। यहाँ पे देखो ये आपको क्वेश्चन है और इसके साथ आपको आंसर भी दिया हुआ है। ये एक्सरसाइज में देखो ये आंसर है इसको चारों, क्या है, charging of an electric, uh, conductor. B क्या है देखो, production of magnetic, magnetic field due to a current flowing through a coil. C क्या है आपको देखो, generation of a current in a coil due to relative motion between the coil and the magnet. Last क्या है आपको, motion of the coil around the axle in an electric motor.
तो देखो ये आपको क्वेश्चन है, ठीक है, और ये देखो ये चार पॉइंट आपके आंसर है, इसमें आंसर भी दिया हुआ है। तो इसमें आपको कुछ नहीं लिखना, इसने ये लोग ने खुद क्वेश्चन दे के आंसर भी दे दिया है। तो आपको क्या करना है मालूम, आपको ये A B C D learn कर लेना है। और अगर आपको एग्जाम में आया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन मीन्स, तो आपको ये चार पॉइंट उसमें लिख देने हैं। ओके, चलो भी आगे बढ़ते हैं। फोर्थ में आपको है explain the difference. Explain the difference क्या है, AC generator, generator and DC generator. तो इसका जो देखो जो डिफरेंस आपको लिखना है वो ऐसे रहेगा, इस तरीके से आप लिख सकते हो। अभी आगे देखो आपको फोर्थ क्वेश्चन, फिफ्थ में क्या है, फिफ्थ में आपको which device is use to produce electricity, describe with a neat, neat diagram. तो आपको देखो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए है। पहले क्या है इलेक्ट्रिक मोटर, बी है गैल्वेनोमीटर, सी है इलेक्ट्रिक जनरेटर, डी है वोल्ट मीटर। तो आपका आंसर क्या रहेगा, ये सी वाला आपका आंसर रहेगा, क्या रहेगा, इलेक्ट्रिक जनरेटर डीसी, ठीक है, ये आपका आंसर है। इसका आपको डायग्राम बनाना है और, अ, आपको बताना है, इसको एक्सप्लेन करना है। तो देखो आप इस तरीके से बना सकते हो, पहले डायग्राम बनाओ, उसके बाद इसको एक्सप्लेन करना है आपको। ओके, अभी चलो आगे देखते हैं। आगे आपको क्या दिया हुआ है, देखो सिक्स क्वेश्चन में आपको क्या है, सिक्स में आपको है how does the short circuit form, what is what is its effect. तो आपका देखो इसमें जो आंसर रहेगा, जो आपको लिखना रहेगा वो इस, ये इसका कंप्लीट आंसर है, आप इस तरीके से लिख सकते हो। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं, आगे आपको क्या दिया हुआ है, अगले पेज पे आते हैं। नेक्स्ट पेज पे देखो आपको है यहाँ पे, अ, गिव साइंटिफिक रीजन। इसमें देखो एक है tungsten metal is use to make a solenoid type coil in an electric bulb. तो इसका आंसर देखो आपको जो लिखना है वो ये रहेगा। ओके, चलो बी पे चलते हैं। बी देखो क्या है आपको, in the electric equipment producing heat, example iron, electric heater, boiler, toaster etcetera, and alloy such as, uh, nichrome is used, not pure metal. तो इसमें देखो जो आपको आंसर लिखना रहेगा वो इसका ये आंसर है, ये कंप्लीट आंसर है। ओके, ये आप लिख सकते हो अपने एग्जाम में भी, बोर्ड एग्जाम में भी लिख सकते हो, आपके आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, अभी चलो सी पे चलते हैं। सी में देखो क्या है, for electric power transmission copper और एल्यूमिनियम वायर इज यूज्ड। तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ओके, चलो भी आगे देखते हैं। डी में आपको क्या है, in practice the unit kilowatt hour is used for the measurement of electric energy, electrical energy rather than joule, joule. तो देखो इसमें आपको ये आंसर रहेगा।
ठीक है, अभी आगे देखते हैं। एट्थ में आपको क्या है देखो, which of the following statement given below correctly describes the magnetic field near a long straight current carrying conductor. तो इसमें देखो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। देखो यहाँ पे ए बी सी डी है, तो इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है वो आपको बताना है। तो देखो आपका जो डी वाला है ये करेक्ट स्टेटमेंट है आपका। क्या है, the magnetic lines of force are in concentric circles with the wire as a centre in a plane perpendicular to the conductor. ये आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, अभी चलो आगे चलते हैं। नाइन्थ में देखो आपको क्या दिया गया है। नाइन्थ में आपको है what is a solenoid, compare the magnetic field produced by solenoid with the magnetic field of a bar magnet, draw neat figures and name various components. तो इसका देखो जो आपको कंप्लीट आंसर रहेगा वो ये रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा नाइन्थ हो गया। अभी टेंथ पे चलते हैं। टेंथ में देखो आपको क्या है, name the following diagrams and explain the concept behind them. आपको देखो ये दोनों डायग्राम बनाना है और इसका जो कंसेप्ट है वो आपको, अ, एक्सप्लेन करना है। तो देखो ए बी ये दोनों का आंसर देखो ऐसे आपको लिखना है। पहले डायग्राम बना लो, उसके बाद आंसर लिख दो दोनों का। ठीक है, अभी देखो आगे आपको क्या है, इलेवेंथ में आपको identify the figures and explain their use. ये जो ए बी जो दोनों फिगर है आपको इसको आइडेंटिफाई करना है और इसका यूज बताना है। तो देखो ए जो है वो क्या है आपका कैटरिज फ्यू, फ्यू, फ्यूज है वो, और जो बी में आपको है ये कौन सा है, ये आपको मिनिएचर सर्किट ब्रेकर है जिसको आप एमसीबी लिखते हो। ठीक है, और दोनों देखो दोनों का यूज भी दिया हुआ है। पहले का यूज क्या रहेगा, fuse is a device which protects the appliances from excess current. और जो आपको मिनिएचर सर्किट ब्रेकर है उसका क्या रहेगा, आपको लिखना when the current in the circuit suddenly increases, switch opens and current stops, MCB protects electrical appliances from damage. ठीक है, अभी देखो आपको यहाँ पे एक और है, सी दिया हुआ है। सी, सी में देखो ये वाले में आपको क्या लिखना है, तो ये देखो जो आपको सी में डीसी जनरेटर है। अभी देखो आपको ट्वेल्थ में क्या दिया हुआ है, ट्वेल्थ में हमारा न्यूमेरिकल है। पहले क्या है देखो सॉल्व द फॉलोइंग एग्जाम्पल। इसमें एक क्या है, heat energy is being produced in a resistance in a circuit at the rate of 100 watt. Uh, the current of 3 ampere is flowing in the circuit, what must be the value of the resistance. तो इसका देखो जो सॉल्यूशन है आपको दे दिया है मैंने स्क्रीन पे, इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है, इसमें से आप लिख सकते हो। ओके, अभी देखो बी में आपको क्या है, बी में आपको 2 tungsten bulbs of what, uh, of wattage 100 watt and 60 watt, uh, power work on 220 volt. Potential difference if they are connected in a parallel, how much current will flow in the main conductor. तो इसका देखो जो सॉल्यूशन रहेगा वो इस तरीके से आपको लिखना है, ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारा बी भी हो गया। सी देखो क्या है, वो will spend more electrical energy, 500 watt TV set in 30 minutes और 600 वॉट हीटर इन 20 मिनट्स। तो इसका सोल्यूशन देखो जो रहेगा वो आपको इस तरीके से लिखना है, ये पूरा इसका सोल्यूशन है। ओके, अब देखो डी में क्या है, an electric iron of hundred, of 1100 watt is operated for two, uh, two hours daily. What will be the electrical consumption expenses for heat in the month of April? The electric, uh, company charges rupees 5 per unit of energy. तो इसका देखो जो सॉल्यूशन रहेगा वो इस तरीके से रहेगा। ठीक है, ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको फिफ्थ चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको पांचवा चैप्टर भी मिले। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.